दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं मटर पनीर पराठा, जो एक इजी और परफेक्ट सोल्यूशन है ब्रेकफास्ट और डिनर के लिए। साथ ही में ये no onion no garlic recipe है। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए भी हेल्पफुल रहेगा जो प्याज और लहसुन नहीं खाते। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम पराठे बनाने के लिए आटा लगा लेंगे। इसके लिए हम लेंगे एक कप आटा, इसी के साथ वन टीस्पून नमक, एक चम्मच तेल। सबसे पहले हम आटा, नमक और तेल को ऐसे ही मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक नरम आटा लगाएँगे। स्टफ पराठा बनाते समय आटा हमेशा नरम ही लगाया जाता है। आटा लग चुका है। अब हम इसे ढक कर रख देंगे रेस्ट करने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए। आटा जब तक रेस्ट कर रहा है तब तक हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। अब हम स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया हाफ़ कप बॉइल्ड और क्रश्ड मटर। इसे मैंने चॉपर में क्रश कर लिया है। हमें पीसना नहीं है, थोड़ा सा क्रश कर लिया है। क्योंकि ये फ्रोज़न थे तो मुझे इसे बॉईल करना नहीं पड़ा है। लेकिन अगर कच्चा मटर यूज़ करें तो इसे आप बॉईल करके फिर क्रश करें। इसी के साथ हम लेंगे हाफ़ कप ग्रेटेड पनीर। पनीर को जस्ट आपको ग्रेट कर लेना है। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून बॉइल्ड और मैश आलू। ये हेल्प करेगा स्टफिंग को बाइंड करने में। ये ग्रीन चिली पेस्ट है, यानी कि हरी मिर्च का पेस्ट। इसे बनाने के लिए मैंने चार हरी मिर्च को पीस लिया है, क्योंकि हम इसमें लाल मिर्च यूज़ नहीं करेंगे और ये स्टफिंग तीखी होगी तभी अच्छा लगेगा, इसीलिए मैंने इसमें चार हरी मिर्च का पेस्ट डाला है। और इसी के साथ वन टीस्पून पिसा हुआ अदरक, यानी कि जिंजर पेस्ट। ये है सौंफ का पाउडर। इसे बनाने के लिए मैंने सौंफ को थोड़ा सा रोस्ट करके दरदरा कूट लिया है। हाफ़ टी स्पून दरदरा कुटा हुआ सौंफ का पाउडर। इसी के साथ हम इसमें लेंगे हाफ़ चम्मच दरदरा कुटा हुआ जीरा। इसे भी बनाने के लिए मैंने जीरा को थोड़ा सा सेक कर दरदरा कूट लिया है। सेकने से एक तो स्मेल बहुत अच्छी आती है, इसी के साथ ये पीसने में भी आसान हो जाता है। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला। तो ये है एक चम्मच चाट मसाला। इसी के साथ वन टेबलस्पून कटा हुआ हरा धनिया और नमक स्वाद अनुसार। मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून। अब हम इन सारी चीज़ों को मिला लेंगे।
फ्रेंड्स, हमारी स्टफिंग रेडी है। इस स्टेज में आप स्टफिंग को इस तरह से अगर बाइंड कर पा रहे हो तो सही है, नहीं तो इसमें आपको आलू और भी डालना होगा। आलू को हमने डाला है एज अ बाइंडर। 10 मिनट हो गया हमने आटा लगाया था, अब हम चेक कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून ऑयल और इसे अच्छे से नीट कर लेंगे। आटा हमारा तैयार है और स्टफिंग भी रेडी है। अब हम पराठे बनाने की तैयारी करते हैं। अब बारी आती है पराठे बनाने की। इसे बनाने के लिए हम इतनी साइज़ का आटा लेंगे, जिस तरह से हम आलू पराठे के लिए आटा लेते उतना है। स्टफ किए हुए पराठे थोड़े से बड़े होते तो अच्छे लगते। थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे, इसे फैला लेंगे। फिर इसमें हमें डालना है एक से दो चम्मच स्टफिंग। सील करना है जिस तरह से हम आलू पराठा को बनाते हैं। थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे, इसे प्रेस करेंगे हर जगह से और इसे हम हल्के हाथों से यूनिफॉर्म प्रेशर देते हुए बेल लेंगे। ये बेल गया है, अब हम इसे तवे पे डाल देंगे। इसी तरह से हम दूसरे पराठे भी बेल लेंगे। जब हल्के हल्के से स्पॉट्स आ जाए तो आप इसे पलट, साथ ही में दूसरा पराठा को स्टफ करना है। इसे सील करेंगे इस तरह से, हल्का सा सूखा आटा। जब पराठा इस तरह से सिक जाए तब हम इसमें लगाएंगे थोड़ा सा तेल। और इसे पलट देंगे और सभी जगह प्रेशर देते हुए इसे अच्छे से सेक लेंगे। आप तेल की जगह घी भी लगा सकते हैं।
ये हो गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी पराठे को भी बेल के सेक लेंगे। हमारा दूसरा पराठा भी सेक के तैयार है, इसे भी हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे पराठे बना लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारे सारे पराठे बन के तैयार हैं और इतनी क्वांटिटी में आप मीडियम साइज़ के पाँच पराठे बना सकते हैं। तो होपफुली फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी और वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल प्योर रेसिपी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लिए, तब तक के लिए धन्यवाद।